हालो मैं हूँ शाहिनी हुबलीकर और मेरी चैनल में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं अपलोड करने जा रहे हूँ थर्ड स्टेंडर के बच्चों के लिए मैथेमेटिक्स का नमबर वर्क जो मैंने पार्ट वन और पार्ट टू में अल्रेरी अपलोड कर दिया है और अब मैं पार्ट थ्री आप लोगों के लिए अपलोड कर रही हूँ और अगर आपने पार्ट वर्न और पार्ट टू नहीं देखा है तो प्लीज सबसे पहले वो देखिएगा फिर उसके पाद ये देखे पार्ट थ्री वरना आप लोगों को आप क्या पढ़ रहे है समझ में नहीं आएगा ठीक है और अगर आज आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे है और अभी तक मेरी चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी मेरी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन टैब कीजिए जो बिल्कुल मुफ्त है जिन लोगों ने अल्री सब्स्ट्राइब कर दिया है उन लोगों को थैंक्स अलोट और प्लीज फारवर्ड कीजेगा मेरे चैनल का लिंक दूसरे बच्चों को और आपके जो रिलेटिव्स है उन्हों की भी बच्चे पढ़ते रहेंगे तो उन्हे भी मेरे चैनल का लिंक फॉर्वर्ड कीजे ताके सारे बच्चे अच्छे से पढ़ सके मेरा जो एम है ये वीडियो बनाने का वो बच्चों को पूरा डिटेल में लेसन समझने चीए जो भी वो सीख रहे है अगर वो बिना समझे अगर बच्चे लिखते है तो कोई पूरा नहीं है और बच्चों को अगर समझता है तो बच्चे बहुत ही इंप्रेश्ट लेकर पढ़ाई करते है इसका एक्स्परियंस आ गया है जो मेरे सब्सक्राइबर बच्चे है उन लोगों को और उन लोगों के पैरेंस लोगों को भी क्योंकि सिर्फ बच्चे ही नह लेकिन इस बार मैं चाती हूँ ये मन्द एंड के पहले वन मिलियन सब्सक्राइबर्स हो जाने चाहिए तो इसका मतलब ये होगा कि कितने बच्चे जादा से जादा सीख रहे हैं मेरे चैनल से तो मुझे में लगेगा कि मेरा जो मैनत है वो सफल हो गया ठीक है तो पार्ट नमबर ओफ बीड्स ऑन दो वायर राइट दो नमबर इन फिगर्स एंड इन वर्ड्स तो ये जो बीड्स उन लोगों ने यहां पर हमें दिखाए हुए है तो आप लोगों को किस तरह से करना है उसका उन्होंने हम लोगों को एक्जाम्पल भी दिया हुआ है जिसे मैंने पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों से कहा था हम लोगों ने पोटला बना कर रखा हुआ है वन थाउजन बीड्स का जिसे ओपर हम लिखते है एच एच फॉर हंड्रेड ओके टी फॉर टेंस और यह जो सिंगल है बीड्स वो है यूनिट नमबर ओके तो अभी यहां प हंड्रेड्स है टेंस है एंड यूनिट है तो हंड्रेड्स में कितने है भई दो हंड्रेड्स है इसके लिए हम लोगों ने यहां पर वन एंड टू सरकल बनाए बीड्स टू ही बीड्स बनाए उके उसके बाद टेंस कितने है वान टू थ्री फो फाइव टेंस है इसके लि और unit में कितने है single number 1, 2, 3, 4 तो unit में हम लोगों ने यहाँ पर 4 beats बनाए 1, 2, 3, 4 तो अभी हम लोगों को मिला number hundreds में कितने है 2 tens में है 5 और unit में है 4 और इसे अभी हम लोग words में भी लिखेंगे two hundred and fifty four ठीक है two hundred and fifty four अभी आगे देखते है इन्होंने में क्या दिया है hundreds के कितनी पोटली है 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो hundreds में कितने bids आएंगे 6 आएंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 tens one है only one bid unit में कितने है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो unit में आएंगे seven bids तो six hundred and seventeen तो words में लिखा six hundred and seventeen इसी तरहर से आगे भी इन्होंने हमें दिये हुए है देखो यहाँ पर है hundreds के कितने four 1, 2, 3, 4 तो hundreds के जगे पर हमने four bids निकाले tens के जगे पर हमने three bids निकाले unit में single one है तो unit के जगे पर एके बीट निकाला four hundred and thirty one तो words में लिखा इसको four hundred and thirty one है ना सान तो इसी तरह से आगे भी आप लोगों को लिखना है कितने hundreds है one, two, three, four, five, six, seven hundred के जगे पर seven bids निकाले हम लोगोंने tens के जगे पर four bids निकाले one, two, three, four और unit की जगे पर two bids one, two और लिखा seven hundred and forty-two easy लगने लगा ना भी एकता हम पता है मुझे seven hundred and forty-two इसी तरह से hundreds कही पर भी देने दो उनको hundred, one, two, three, four, five, six, seven, eight तो यहाँ पर आएंगे eight bids ओके tens में क्या है भई, tens तो है नहीं आ पर T हमें कहीं नजर ही नहीं आ रहा है इसका मतलब T में कुछ भी नहीं है जीरो आएगा कुछ भी नहीं निकाल ला है हम लोगों यहाँ पर और unit में कितने है one, two, three, four, five, six, seven, eight unit में eight bids आएंगे तो eight hundreds tens में आएगा zero and unit में आएंगे eight तो words में हम लोग लिखेंगे eight hundred and eight ओके, eight hundred and eight इसके पाद है hundreds में one, two, three, four, five यहाँ पर आएंगे five bids tens में one, two, three, four, five, six, seven, eight तो tens में आएंगे eight bids और unit में one, two, three, four, five unit में आएंगे five तो five hundred and कितने थे वह यह one, two, three, four, five, six, seven, eight five hundred and eighty-five five hundred and eighty-five फिर words में लिखेंगे five hundred and eighty-five उसके बाद है hundreds कितने है one, two, three, four hundreds के जगे में कितना आएगा one, two, three, four tens कितने है one, two, three, four, five six, seven, eight, nine तो tens के जगा पर आएगे nine, four, nine और unit में है one, two, three, four, five, six seven, eight, nine आएगे समझ में आएगे आप लोग को hundreds one, two, three, four tens one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine and unit one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine four, hundred and four, nine, nine four hundred and ninety-nine four, nine, nine फिर words में लिखेंगे four hundred and ninety-nine ओके फिर सबसे last hundreds में एकी है तो एकी आएगा बीड tens में कितने है one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine nine और unit का कुछ दिया ही नहीं है तो आएगा जीरो तो जीरो तो हम लिखेंगे नहीं बीड तो लिखांगे निकालेंगे ही नहीं जीरो का तो कितना हो गया one, hundred and ten sorry one, hundred and nine one, two, three, four, five, six seven, eight, nine तो one hundred and ninety ओके one हाँ one hundred and nine zero one hundred and ninety फिर वर्ट्स में लिखेंगे ठीके? clear? any doubt? ओके very good तो अभी देखते हैंगे पीछे क्या दिया है इन लोगोंने three digit numbers writing and reading बहुत ही आसान है भई ये तो देखो आप लोग को तो nine hundred and ninety तक लिखने के लिए उन्होंने कहा है तो start किया है 101, 102, 103, 104, 105 फिर six का जगा है वो blank चुड़ा है वहाँ पर आपको लिख रहा है 106, 107 फिर 108 blank चुड़ा है उन्होंने तो यहाँ पर लिखेंगे 108, 109 110 फिर 214, 215 ठीक है? 207 इनके बाद हैगा 218 तो इस तरह से आप लोगों को ये कम्प्लीट करना है 990 तक है ना असान? करोगे ना आप लोग? Very good इस में तो आप लोग बहुत ही champion हो भई मुझे पता है तो अभी यहाँ पर दिया है आप लोगो make three digit numbers जो आपको exam में आएगा ही आएगा make three digit numbers using each of the given digits only तो यहाँ पर एक triangle दिया है one, two, three लिखा है तो अभी ये three numbers use करके हम लोगों को three numbers बनाने हैं तो हमने बना यह number one, two, three है ना one, two, three फिर one, three, two one, thirty, two two, thirty, one three twelve three, twenty, one समझे आप लोग ये तीन numbers से ही आप लोगों को three digit numbers बनाने हैं उसी तरह पे यहाँ पर भी आपको दिया है zero, three, five तो बनाओ लेकिन इसमें first hundred की place पर जीरो नहीं आएगा ठीक है? ये hundreds का place है उदर zero नहीं आएगा तो आप लोग कैसे लिखोगे? यहाँ पर उन्हेने लिख कर बताए आपको three hundred and five three zero five five zero three three five zero five three zero है ना? है ना असान? तो फालत भी टेंशन लेते हैं आप लोग देखो नाव नोट थाट zero three five zero five three are not three digit numbers because these numbers are written as thirty five and fifty three using only two digit means zero means nothing इसके लिए मैंने आपको काना के पहले zero नहीं यूज करेगे hundred place में ओके? खुड अभी यहाँ पर आप लोगों को उन लोगों ने same दिया हुआ है तो यह भी आप लोग आराम से लिख पाऊगे I think आपको अभी यहाँ पे कोई doubt नहीं आना चीए देखो six seven eight six eight seven seven six eight seven eight six इस तरह से 30 digit के नमब बना पाऊगे ना आप लोग one sixty two one twenty six six twenty one one twenty six हो गया फिर six hundred and twelve six twenty one इस तरह से बना सकते हैं फिर nine four ninety five nine forty five five ninety four five forty nine है आसान good अभी three जो zero आता है तो आपको थोड़ा alert हो जाना चीए क्योंके zero hundred की जगे पे नहीं आना चीए three hundred and seven seven hundred and three three hundred and seventy seven hundred and thirty इस तरह से आप लोगों को numbers लिखने है three digit के अपके नाव टेक एनी त्री डिजिट नंबर जैसे इन्होंने यहां पर हमें बताया था ठीक है है ना असान अभी तो कर पाओगे आप लोग very good अभी इसके आगे है आप लोगों को the number before the number after याने पहले के नंबर और बाद में के numbers जो हम लोग मैं अपलोड करूंगी आप लोगों को part four में वरना वो क्या होगा एक साथ सब सिखाऊंगी तो सब बंपर जाएगा आप लोगों के दिमाग के उपर से इसके लिए हम लोग धीरे धीरे जाएंगे step by step जाएंगे क्यों क्योंके ये है आप लोगों का basic अगर ये basic आप लोगों के समझ में नहीं आया तो आगे आप लोगों को mathematics से फिर डर लगने लगेगा इसके लिए अगर ये basic आपने मजपूत कर लिया तो आगे बे कोई भी sum आने दो कोई भी match आने दो आप लोगों को बिल्कुल भी डर नहीं लगेगा और दिन में एक बार तो आप लोगों को table बोलना ही चाहिए चाहे सुबह बोलिए या शाम को बोलिए ठीक है तो इतना आप लोग जरू करेंगे अगर अभी से करोगे तो आगे problem नहीं आएगा ठीक है जलो फिर अभी जल्दी ही मिलते हैं part 4 में तब तक के लिए ये तीनों वीडियो देखकर रखे आप लोग और आपको समझ में आया कि नहीं मुझे बिलकुल बताना कोई doubt है तो comment box में पूछना मैं आप लोग को जरूर जवाब सुनगी अगर कोई doubt नहीं है तो एक thanks तो मेरे लिए बनता ही है है ना और अभी तक तो आप लोग उने like कर ही दिया होगा देखो फिर ज़्यादा like नहीं आएंगे तो फिर मैं सोचूंगी अगला वीडियो बनाना है के नहीं बनाना है ठीक है तो फटा फट like करना और forward करना अपने दोस्तों को और ले ट्यूस को चलो फिर stay home stay safe all the best and bye bye